Hey guys, welcome back to our YouTube channel. और ये Materia Medica series का लेक्चर नंबर 8 है। इससे पहले हम 7, अ, मेडिसिन कवर कर चुके हैं, Abrotanum, Aceticum acidum, Aconitum napellus, Actaea racemosa, Aesculus hippocastanum, Aethusa cynapium, Agaricus muscarius. और अब हम पढ़ेंगे एग्नस कैक्टस। जो पिछली मेडिसिन आपने पिछले वीडियो लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो मैं पिन कर दूंगी, आप, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे-, अ, जाके देख लें या फिर कमेंट्स में पिन कर दूंगी, तो आप, अ, जाके देख लें पिछले लेक्चर्स, क्योंकि थोड़ा ऐसा होता है ना कि रिवीजन एक हो जाता है कि पिछली मेडिसिन को इस मेडिसिन से कहाँ तक कनेक्ट किया है। तो स्टार्ट करते हैं एग्नस कैस्टस। तो एग्नस कैस्टस, एग्नस कैस्टस का जो कॉमन नेम है वो है the chaste tree, the chaste tree. तो हम पढ़ते हैं द चेस्ट ट्री क्या है। The most effective point of attack of Agnus castus on the organism is sexual organ. तो अब हमें एग्नस कैस्टस से क्या याद रखना है, हमें बस, अ, एग्नस कैस्टस से ये याद रखना है कि ये किसको अफेक्ट कर रहा है, मेनली सेक्सुअल ऑर्गन को। तो बाकी सारे पॉइंट्स तो हमारे ऐसे ही बन जाते हैं। अगर हम शुरू से ही सोचेंगे कॉन्स्टिट्यूशन कैसा होगा या फिर पैथोजेनेसिस क्या होगी, स्पेयर ऑफ एक्शन क्या होगा, तो वो कहाँ है, क्या है स्पेयर ऑफ एक्शन, जेनाइटेलिया होगा, फीमेल मेल में, मेल पे काम करेगी क्योंकि सेक्सुअल ऑर्गन्स को अफेक्ट कर रही है, तो उस बेसिस पे। It lowers sexual vitality corresponding with mental depression and loss of nervous energy. Intro बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि इंट्रो में ही हमें पता चल जाता है बाकी जो पॉइंट्स हैं, बाकी जो स्किन है, फीवर है, स्लीप है, बैक है, हार्ट है, रेस्पिरेटरी है, फीमेल है, मेल है, बाकी जो भी इंडिविजुअल पॉइंट्स हैं उनमें अंदर क्या है वो हमें इंट्रोडक्शन से ही पता चल जाता है। तो इंट्रोडक्शन में बता दिया इसने कि सेक्सुअल ऑर्गन्स पे काम करेगी, ये सेक्सुअल वाइटलिटी को कम कर देती है और सेक्सुअल वाइटलिटी कम होती है तो एक इंसान है जिस जो सेक्सुअली एक्टिव नहीं है, अ, हम कह सकते हैं कि, अ, प्रॉपर, अ, उसको वो, अ, अ, किसी भी वजह से डिस्टर्बेंस है, उसकी सेक्सुअल लाइफ डिस्टर्ब हो गई है, तो वहाँ पर डिप्रेशन आएगा और नर्वस एनर्जी आएगी, कॉन्फिडेंट नहीं होगा। एक तो, एक बात तो ये कॉन्फिडेंट नहीं होगा, दूसरा मेंटल डिप्रेशन आएगा। अब किसी के, अ, किसी के बेबीज़ नहीं हो रहे तो एक तनाव तो रहेगा ही, अ, इम्पोटेंसी आ रही है तो ये मेंटल डिप्रेशन होगा, नर्वस, नर्वस होगा, तो वो है। It show this distinctive influence in both sexes, और ये मेल पे या फीमेल पे नहीं, दोनों पे ही काम करती है, दोनों में ही, दोनों पे ही इन्फ्लुएंस है इसका। क्या है, but is more pronounce in men, पर मेन में ज़्यादा है। Premature old age from abuse of sexual power. Old sinners में हम ये देते हैं, ओल्ड सिनर्स क्या हम ऐसे कह सकते हैं, पुराने पापी, तो, अ, जो, अ, सेक्सुअल, अ, पावर को अब्यूज़ करते हैं, ज़्यादा मास्टरबेट करते हैं या कुछ भी हम कह सकते हैं, मतलब, अ, ओवरऑल उन्होंने सेक्सुअल पावर अब्यूज़ करी है, बहुत पुराने टाइम से कोई अब्यूज़ कर रहा है, अ, अपनी सेक्सुअल पावर को। अब इसको इतने अच्छे से नहीं समझाया जा सकता, but all of you know कि what is the abuse of sexual power, तो उन लोगों में एग्नस कैक्टस हम प्रिस्क्राइब करते हैं। आगे देखते हैं। History of repeated gonorrhoea, gonorrhoea की रिपीटेड हिस्ट्री है। गोनोरिया क्या है? एसटीडी है। अगर हम पैथोलॉजी के उससे देखें तो गोनोरिया क्या है? एसटीडी है। एसटीडी कब होगी? जब सेक्सुअल पावर अब्यूज़ करेंगे या तो मल्टीपल पार्टनर के साथ, या प्रॉपर कॉन्ट्रासेप्टिव यूज़ नहीं किए, कॉन्डम्स वगैरह जो सेफ्टी मेजर्स हैं वो नहीं लिए, तो तभी तो होंगी एसटीडी। तो रिपीटेड गोनोरिया की हिस्ट्री मिलेगी इस पेशेंट में। अब प्रोमिनेंट रेमेडी फॉर स्प्रेन्स और स्ट्रेन्स के लिए भी एक प्रोमिनेंट रेमेडी है, पर मोर प्रोमिनेंट किसके लिए है? सेक्सुअल ऑर्गन्स के लिए। Gnawing itching in all parts specially eye, gnawing itching मिलेगी हर पार्ट में, एक थोड़ा ऐसे डीप वाला जो पेन होता है उस टाइप का दर्द होगा और इचिंग मिलेगी स्पेशली आईज में। टैकीकार्डिया टोबैको से कॉज हो रहा है न्यूरोटिक यंग मैन में, ठीक है। अब माइंड्स में देखते हैं, माइंड अब माइंड में देखते हैं तो माइंड में क्या होगा? सेक्सुअल मेलनकॉली मिलेगी, बहुत ज़्यादा सेक्सुअल पावर अब्यूज़ कर ली, अब डिप्रेशन हो रहा है, गिल्ट हो रहा है, उदास उदास है, फियर ऑफ डेथ, मरने का डर लग रहा है, एसटीडी हो एसटीडी ना हो जाए कहीं, कहीं एड्स ना हो जाए, कहीं मर ना जाऊँ, वो वाला। Sadness with impression of speedy death, मौत करीब आ रही है, वो वाला वो वाला दुख है, दुख है कि जल्दी ना मर जाऊँ कहीं। एब्सेंट माइंडेड है, फॉरगेटफुल है, लैक ऑफ करेज है, वही है, हिम्मत नहीं है, लैक ऑफ करेज है, फॉरगेटफुल है, जल्दी चीज़ें भूल जाएगा और एब्सेंट माइंडेड है। अब इसमें एक आइलैंड की नोट में एक लाइन दी थी कि एक सेंटेंस को दो बार पढ़ेगा समझने के लिए, इतना ज़्यादा उसका ब्रेन इतना ज़्यादा वो हो गया है। इल्यूजन ऑफ स्मेल है, हेरिंग मस्क, मतलब इसको एक इल्यूज़न है, एक इमेजिनरी स्मेल लगती है, जैसे कि कस्तूरी, हेरिंग मस्क हम बोलते हैं, कस्तूरी, कस्तूरी, कस्तूरी एक हिरन, हिरन जो होता है हमारा, उसको एक कस्तूरी फील होती है और जो उसको उसके आगे पीछे वो ढूंढता रहता है, लेकिन वो होती उसके अंदर ही है। तो ये ऐसे बताया कि एक स्मेल है नहीं जिसको ये ढूंढेगा, सोचेगा कि स्मेल आ रही, स्मेल आ रही है, पर वो इमेजिनरी है। Nervous depression and mental forebodings, nervous depression होगा और मतलब मानसिक तनाव है इसे बहुत ज़्यादा। आईज में क्या है, प्यूपल्स डायलेटेड हैं, जैसे कि वेलाडोना में देखने को मिलेंगे। इचिंग मिलेगी अराउंड द आईज, ये हम पढ़ चुके हैं, इचिंग हो रही थी हर पार्ट में, स्पेशली आईज में। फोटोफोबिया मिलेगा। नोज में क्या है, ऑर्डर ऑफ हेरिंग और मस्क, हिरन वाला जो वो स्मेल है कस्तूरी की वो आ रही है इसको। Aching on the dorsum, dorsum दुखेगा, बेटर होगा प्रेशर से। एब्डोमेन में क्या है, स्प्लेनोमेगाली मिलेगी, स्प्लीन स्वेलन होगी, सोर होगी, स्टूल सॉफ्ट होगा, रिसीड डिफ़िकल्ट और बहुत मुश्किल से पास होगा। डीप फिजर्स इन एनस, अब जब कॉन्स्टिपेशन है, स्टूल सॉफ्ट है लेकिन डिफिकल्टी हो रही है पास होने में, तो कॉन्स्टिपेशन हो गई। जब कॉन्स्टिपेशन है तो एनस सबसे पहले कॉन्स्टिपेशन के बाद फिशर्स बनते हैं, तब फिस्टुला बनता है। तो हमने ये पढ़ा था ना कि पाइल्स बनते हैं, फिश, फिशर्स बनते हैं, फिर फिस्टुला बनता है। तो अब क्रैक्स आएंगे, जब बहुत ज़्यादा प्रेशर लगेगा तो क्रैक्स आएंगे, तो डीप फिशर्स बनेंगे एनस में। Nausea with sensation of sensation as if intestine were press down, ये इंपॉर्टेंट लाइन है क्योंकि ये इटैलिक में दी है। तो ऐसा लगेगा इंटेस्टाइन डाउनवर्ड प्रेस हो गई है, उसके साथ साथ नोजिया वाली फीलिंग्स आएगी। Want to support bowels, bowels को सपोर्ट करना चाहेगा। ये एसाइटिस की कंडीशन में भी हो सकता है, एब्डोमेन में फ्लूइड भर गया तो अब क्या लग रहा है कि वॉवल्स पास हो रहे हैं, नीचे प्रेस हो रहे हैं, ठीक है। अब जो इम्पोर्टेंट है इसके वो आ गया मेल और फीमेल, वो भी मेल सबसे इम्पोर्टेंट है, मेल सबसे प्रोमिनेंट है। मेल में क्या दिया, yellow discharge from urethra, gonorrhoea, gonorrhoea की कंडीशन है, सीक्रेशंस निकलता रहेगा यूरेथ्रा से, येलो डिस्चार्ज निकलेगा, कोई इरेक्शन नहीं है, कंप्लीट पोटेंसी है। अब जब इरेक्शन नहीं है तो पार्ट कैसा होगा, रिलैक्स्ड होगा, रिलैक्स्ड होगा, कोल्ड होगा, तो वही है, पार्ट कोल्ड होंगे, रिलैक्स्ड होंगे, कोई डिज़ायर नहीं है, इम्पोर्टेंसी की कंडीशन आ गई है। स्कैंटी इमिशन होगा विदाउट इजैकुलेशन, इमिशन हो रहा है पर इजैकुलेशन बिल्कुल भी नहीं है, without ejaculation, loss of prostatic fluid on straining, prostatorrhoea, prostatorrhoea की कंडीशन आ गई, प्रोस्टेट में इन्फ्लेमेशन हो गया, वहाँ पस पड़ गया, प्रोस्टेटोरिया की कंडीशन आ गई। ग्लीटी डिस्चार्ज होगा, टेस्टिकल्स कैसे हो जाएंगे, कोल्ड हार्ड, क्योंकि वही है, स्वेलन, पेनफुल और काइटिस की कंडीशन हो गई। अब फीमेल्स में भी हम देते हैं, फीमेल्स में क्या क्या है, स्कैंटी मेंसेस होंगे, एबोरेंस ऑफ सेक्सुअल इंटरकोर्स, ठीक है, रिलैक्सेशन वही है कि इंपॉर्टेंस है ये फीमेल भी, रिलैक्सेशन ऑफ जेनाइटल्स इसके भी है विद ल्यूकोरिया और ल्यूकोरिया, ल्यूकोरिया इसका कैसा होगा, येलो स्टेनिंग ट्रांसपेरेंट, वैसे तो ट्रांसपेरेंट होगा लेकिन जो लिनन है, जो क्लॉथ है, उसको स्टेन करेगा कैसा, yellow. Agalactia with sadness, agalactia क्या है कि सप्रेशन हो गया है किसका, मिल्क का नर्सिंग वुमेन में, तो उसे हम एग्लेक्टिया बोलते हैं। तो एग्लेक्टिया की कंडीशन आएगी विद सैडनेस और उसको ऐसा लगेगा कि मतलब डिज़ायर रहेगी डेथ की, स्टेरिलिटी की कंडीशन है, इनफर्टाइल हो गई है फीमेल, ठीक है। ल्यूकोरिया स्टेनिंग येलो ट्रांसपेरेंट पढ़ चुके हम। हिस्टेरिकल पैल्पिटेशंस देखने को मिलेंगे विथ एपिस्टेक्सिस, एपिस्टेक्सिस यानी कि नोज ब्लीडिंग, हिस्टेरिकल पैल्पिटेशंस होंगे और उसके साथ साथ नोज ब्लीड हो जाएगी। तो ये हमने पढ़ी एग्नस कैक्टस। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो सेम लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट में बताइए और अगर कोई डाउट है तो पूछ भी सकते हैं। Thanks for watching.